नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे जो सेकंड टी ट्वेंटी मुकाबला होने वाला है इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच में, इसके बारे में डिटेल से इस मुकाबले के बारे में इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। साथ में ही दोस्तों सिर्फ आप एक कमेंट कर कर कैसे पाँच हजार दोस्तों आ, कैश विन कर सकते हो, पेटीएम कैश बिल्कुल आपके लिए नगद दिया जाएगा दोस्तों आपके वॉलेट में, तो कैसे आप एक प्राइस विन कर सकते हो इसके बारे में चर्चा करेंगे और कौन से प्लेयर इंपोर्टेंट हो सकते हो और कौन सा प्लेयर इस मुकाबले में बाहर हो सकता है। साथ में ही आपके लिए फ्री गिव अवे भी रखा है हमने, तो प्लीज आप गिव अवे जरूर ज्वाइन करिएगा। लेकिन इन सबसे पहले यदि आपने अभी तक हमारा Telegram channel ज्वाइन नहीं किया हो ना तो ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि आफ्टर टॉस आपके लिए जो फाइनल टीम है विद कैप्टन वाइस कैप्टन वो यहीं पर मिलने वाली है। और साथ में ही दोस्तों आपको जो गिव अवे विनर रहने वाला है ना, जो पांच हजार रुपए का हमने गिव अवे रखा है उसका विनर रहने वाला है ना, वो भी आपके लिए टेलीग्राम पर ही मैं अपडेट करूंगा। तो प्लीज आप हमारा Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक आपके लिए टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ वेन्यू के बारे में। तो आप यहाँ पर देखोगे भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम लखनऊ में मुकाबला खेले जाने वाला है। दोस्तों आमतौर पर बहुत अच्छा विकेट है बल्लेबाजी के लिए। जी हाँ दोस्तों, बल्लेबाजी के लिए अच्छा विकेट है। टोटल आप यहां पर देखोगे पांच मुकाबले खेले हैं, जिनमें से दो मुकाबले इंडिया ने खेले हैं और तीन मुकाबले अफगानिस्तान और वेस्ट इंडीज के बीच हुए हैं। आप यदि बात की जाए इन पांच के पांच मुकाबलों के बारे में, तो पांच के पांच मुकाबले पहले बल्लेबाजी करते हुए दोस्तों टीम ने विन किए हैं। एवरेज यहां पर 172 आता है। दोस्तों जैसा कि आपने लास्ट मुकाबले में देखा होगा कि सेकंड इनिंग्स में बॉलिंग करते हुए ड्यू नहीं आई। जी हाँ दोस्तों, ड्यू इतनी ज्यादा नहीं आई तो उसका फायदा न्यूजीलैंड के स्पिनर ने उठाया। जी हाँ दोस्तों, न्यूजीलैंड के स्पिनर ने उसका भरपूर फायदा उठाया और इंडिया के बल्लेबाजों को बांध के रखा। सबसे बड़ी बात, सूर्य कुमार यादव को मिचेल सेंटनर मेडन ओवर फेंक गए। जी हाँ दोस्तों, मेडन ओवर फेंक गए तब हद हो गई। मैं हद मान गया कि मतलब सूर्य कुमार यादव को मेडन ओवर फेंकना बहुत बड़ी बात है, जिस फॉर्म में अभी सूर्य कुमार यादव चल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग। आप यहां पर देखोगे हाईएस्ट टोटल 199 है जो कि इंडिया ने श्रीलंका के अगेंस्ट बनाया था, और दोस्तों लोएस्ट टोटल एक जो कि अफगानिस्तान ने वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट बनाया था। 150 से नीचे एक बार स्कोर देखने को मिला है, 150 169 दो बार, 172 189 जीरो बार और 190 एबव में आप यहां पर देखोगे दो बार स्कोर देखने को मिला है। विकेट अच्छी है बल्लेबाजी के लिए दोस्तों, और साथ में ही दोनों टीमों की बल्लेबाजी भी अच्छी है। हालांकि इंडिया की बल्लेबाजी इतनी अच्छी नहीं हुई थी लास्ट मुकाबले में आ, दोस्तों संभवतः इस मुकाबले में ज़्यादा अच्छी गेंद बल्लेबाजी कर सकें और गेंदबाजी भी साथ में। आ, दोस्तों अर्शदीप सिंह ने आपको पता होगा एक नया रिकॉर्ड बना लिया टी ट्वेंटी में इंडिया की ओर से सबसे ज़्यादा नो बॉल फेंकने का। जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा नो बॉल फेंकने का रिकॉर्ड अर्शदीप सिंह ने बना लिया है। तो बॉलिंग में कुछ कुछ तो चेंजेस करने पड़ेंगे। जी हाँ दोस्तों, कुछ तो कुछ तो चेंजेस करने पड़ेंगे यदि हमें मुकाबला जीतना है। आप यहां पर देख देख सकते हो दो हज़ार बाईस में खेला गया था जो मुकाबला, आ, इंडिया ने एक सौ निन्यानवे बनाए थे और वहीं एक सौ सैंतीस बना पाई थी श्रीलंका। बासठ रन से इंडिया ने मुकाबला जीत लिया था। इसमें फर्स्ट इनिंग में दो विकेट सीम बॉलर निकाले थे, स्पिनर को कोई विकेट नहीं मिला था। सेकेंड इनिंग्स में स्पिनर ने दो विकेट और सीम बॉलर ने चार विकेट। यहां पर सीम बॉलर ने ज्यादा विकेट निकाले, लेकिन दोस्तों याद रखिएगा बॉल स्पिन ट्रैक है। जी हाँ दोस्तों, स्पिनर को मदद मिलने वाली है। यहाँ पर डोमेस्टिक काफी मुकाबले खेले जा चुके हैं, उनमें मैंने देखा है दोस्तों स्पिनर को मदद मिलती है और ग्राउंड काफी बड़ा है तो वहां पर भी स्पिनर को बेनिफिट मिलता है। आप यहां पर देखोगे अफगानिस्तान ने एक सौ छप्पन बनाए, वेस्ट इंडीज एक सौ सत्ताईस बना पाई थी। यहां पर भी आप देखोगे तो सात के सात विकेट पेस बॉलर निकाले थे और फर्स्ट इनिंग में, सेकंड इनिंग्स में तीन विकेट स्पिनर को जरूर मिले थे, लेकिन वहां भी चार विकेट यहां पर आपके लिए पेस बॉलर को मिले थे। उसके बाद जो और मुकाबला खेला गया था अफगानिस्तान वेस्ट इंडीज का, उसमें भी आप देखोगे तो एक सौ सैंतालीस बनाए थे अफगानिस्तान ने पहले बल्लेबाजी करते हुए, एक सौ छह वेस्ट इंडीज बना पाई थी। यहाँ पर भी सात के सात विकेट दोस्तों सीम बॉलर निकाले थे और सेकंड इनिंग्स में भी सात विकेट सीम बॉलर ने और एक विकेट पेस बॉलर ने, सॉरी स्पिनर ने। तो आप समझ रहे होंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको दिख रहा है कि सीम बॉलर ज्यादा इंपैक्ट डालता हुआ नजर आ जा रहा है, लेकिन मैंने जो डोमेस्टिक का रिकॉर्ड चेक किया था तो दोस्तों वहां पर स्पिनर अच्छी गेंदबाजी कर रहे थे। तो यहां पर आप देखोगे डोमेस्टिक में तिरसठ परसेंट स्पिनर और सैंतीस परसेंट मात्र सीम बॉलर विकेट निकालते हैं। तो कुछ ऐसा ही संभवतः देखने को मिल जाएगा, क्योंकि दोनों ही टीमों के बल्लेबाज हैं ना, पेस बॉलर के लिए काफी अच्छा खेलते हैं। जी हाँ दोस्तों, पेसर के लिए काफी अच्छा खेलते हैं, स्पिनर को इतना अच्छा नहीं खेल पाते। तो आपको पेस बॉलर थोड़ा इंपैक्ट डालने वाले हैं और पेस बॉलर आपको डेथ ओवर में भी गेंदबाजी करते हैं। और यहां पर देखोगे हेड टू हेड में तो यहां पर दस मुकाबले, एक मैंने यहां पर बड़ा नहीं पाया, दस मुकाबले दोस्तों विन किए हैं न्यूजीलैंड ने और बारह मुकाबले विन किए हैं दोस्तों इंडिया ने। अब दोस्तों यदि एक मुकाबला इंडिया हारती है तो सीरीज भी गवाएगी, उसके अलावा दोस्तों और रैंकिंग में भी काफी नीचे जाने वाली है। तो इस बात को आप थोड़ा ध्यान में रखकर चलिएगा दोस्तों, इंडिया को ध्यान में रखना होगा, सॉरी आपको नहीं, इंडिया को इस बात का थोड़ा ध्यान रखना होगा। बात करें दोस्तों प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस और प्लेइंग इलेवन, इंडिया की टीम में मुझे नहीं लगता कोई चेंजेस होगा, लेकिन एक चेंजेस होना चाहिए। एक कोई पेस बॉलर की जगह दोस्तों विकेट के अकॉर्डिंग, जी हाँ दोस्तों विकेट के अकॉर्डिंग पेस बॉलर के जगह दोस्तों एक स्पिनर खेलना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, विकेट क्योंकि थोड़ी मदद करेगी तो पेस बॉलर की जगह दोस्तों स्पिनर को खेलना चाहिए। इस बात को थोड़ा आप कहां तक एग्री करते हो मुझे कमेंट कर कर बताइए, क्योंकि तीन पेस बॉलर हो जाएंगे यदि एक पेस बॉलर को हटाते भी हैं ना दोस्तों, शिवम मावी या उमरान मलिक, मेरे हिसाब से शिवम मावी का ही पत्ता कटेगा, इनकी जगह युजवेंद्र चहल खेल सकते हैं। तो उससे क्या होगा कि हमारा जो स्पिन डिपार्टमेंट है ना वो थोड़ा मजबूत हो जाएगा और पेस बॉलर तीन रहेंगे, क्योंकि हार्दिक पांड्या भी चार ओवर गेंदबाजी कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, चार ओवर गेंदबाजी हार्दिक पांड्या कर सकते हैं। बात करें प्लेयर बाय प्लेयर एनालिसिस की, लास्ट मुकाबले में ईशान किशन ने चार रन बनाए थे दोस्तों, अनप्लेबल गेंद थी। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ईशान किशन जिस बॉल पर आउट हुए थे ना दोस्तों, बहुत क्वालिटी वाली गेंद थी। और हेड टू हेड मैंने आपके लिए लास्ट वीडियो में बता ही दिया है सब कुछ। आ, दोस्तों ये वाला मैच मैंने ऐड नहीं किया है हेड टू हेड में, चार मुकाबलों में उन्यासी रन। लेकिन दोस्तों ईशान किशन इस वेन्यू पर एक मुकाबला खेले थे, उसमें इन्होंने 89 रन की इनिंग्स खेलकर दी थी और एक का स्ट्राइक रेट था। तो बिल्कुल वेन्यू के अकॉर्डिंग आप ईशान किशन को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों फर्स्ट इनिंग्स सेकंड इनिंग्स में आपके लिए ऑलरेडी सब कुछ बता चुका हूं, लेकिन दोस्तों ये दोनों ही इनिंग्स में ठीक ठाक खेलते हैं। हालांकि फर्स्ट इनिंग में अट्ठाईस का एवरेज है तो सेकंड इनिंग्स में चौबीस का एवरेज है। स्ट्राइक रेट भी फर्स्ट इनिंग में ज़्यादा है, मतलब फर्स्ट इनिंग में खेलना थोड़ा इनको पसंद है, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद शुभमन गिल शानदार फॉर्म में चल रहे थे दोस्तों, ये आउट हुए थे, गेंद काफ़ी शानदार थी। जी हाँ दोस्तों, गेंद काफ़ी शानदार थी, दोनों ही दोस्तों शानदार गेंद पर आउट हुए थे। आ, ए ब्रिसबेल की गेंद पर आउट हुए थे और ए मिचेल सेंटनर की। आ, इनका देखोगे हेड टू हेड एक ही मुकाबला खेला है, सात रन बनाए हैं। वेन्यू पर कोई मुकाबला इन्होंने खेला नहीं है। इन आ, दोस्तों ज़्यादा मुकाबले इन्होंने खेले नहीं, इनका रिकॉर्ड आप एक बार चेक कर लीजिएगा। राहुल त्रिपाठी आउट हो गए थे दोस्तों जीरो पर ही, ज़्यादा कुछ ये नहीं कर पाए। उसके अलावा सूर्य कुमार यादव जो कि इनफॉर्म बल्लेबाज हैं, और दोस्तों इनको सेंटनर ने एक मेडन ओवर फेंका था, मुझे वहीं पर दोस्तों गुस्सा आया था, सही बताऊं तो मैच देखते टाइम। इतना बड़ा बल्लेबाज दोस्तों और इतनी अच्छी फॉर्म में चल रहा है, आईसीसी टी ट्वेंटी रैंकिंग में पहले नंबर पर है, फिर भी दोस्तों आपको एक बॉलर स्पिनर, वो भी जो कि इंडियन की खासियत मानी जाती है कि स्पिनर को बहुत अच्छा खेलता है, वो आपको मेडन ओवर फेंक जाता है तो थोड़ा अजीब तो लगता है। आप यहां पर देखोगे पांच मुकाबलों में इनके खिलाफ एक सौ सतासी रन बनाए हैं दोस्तों, और एवरेज छियालीस का है, स्ट्राइक रेट एक सौ चौहत्तर का है। फर्स्ट इनिंग में थोड़ा बल्लेबाजी करना इनको अच्छा लगता है, छियालीस और एक सौ नवासी का स्ट्राइक रेट है। सेकंड इनिंग्स में पैंतालीस एक सौ चौंसठ, तो सेकंड इनिंग्स में थोड़ा नीचे आता है स्ट्राइक रेट। उसके बाद बात करें हार्दिक पांड्या, विकेट नहीं मिला, गेंदबाजी की इन्होंने शुरुआत की थी। इनका देखोगे आप हेड टू हेड में दस मुकाबलों में एक सौ सात रन, पंद्रह का एवरेज है और आठ मुकाबलों में चार विकेट है। लास्ट मुकाबले में विकेट नहीं मिला, जैसा कि मैंने बताया दोस्तों ए वाला मैंने मैच ऐड नहीं किया है हेड टू हेड में, याद रखकर चलिएगा। और देखो वेन्यू पर भी देखोगे आप दोस्तों दो मुकाबलों में सत्ताईस रन इन्होंने किए हैं, कुछ खास इनका वेन्यू पर भी नहीं है। आ, और ए रिकॉर्ड मैं आपके लिए बता चुका हूं, आप एक बार देख लीजिएगा दोस्तों। वीडियो लगभग बीस मिनट की हो जाती है, फिर मैं वो नहीं करना चाहता, मैं चौदह से पंद्रह मिनट में वीडियो को खत्म करना चाहता हूं। तो ए रिकॉर्ड आपको थोड़ा सा चेक करना होगा फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग्स का। दीपक हुड्डा जो कि ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग में आप इन्हें ट्राई मत करिएगा। जी हाँ दोस्तों, ग्रैंड लीग में शानदार चॉइस आपके लिए हो सकती है, आ, क्योंकि कुछ ओवर एक गेंदबाजी भी करेंगे, लगभग दो ओवर तो गेंदबाजी करने ही करने वाले हैं। उसके अलावा बल्लेबाजी तो इनकी शानदार है ही। इक्कीस रन बनाए दोस्तों, विकेट नहीं मिला। हेड टू हेड में दो मुकाबले खेले हैं इन्होंने, नौ रन बनाए हैं, एवरेज भी नौ का ही है दोस्तों। आ, उसके अलावा वेन्यू पर ये कोई मुकाबला खेले नहीं है। आप देखोगे तो यहाँ पर फर्स्ट इनिंग में एवरेज 28 का है, स्ट्राइक रेट एक सौ सत्तावन का है। सेकंड इनिंग्स में एवरेज 48 का, स्ट्राइक रेट एक सौ इकतीस का, मतलब सेकंड इनिंग्स में बल्लेबाजी करना इनको भाता है। जी हाँ दोस्तों, सेकंड इनिंग्स में इन्होंने पांच विकेट भी निकाले हैं और जबकि फर्स्ट इनिंग में कोई विकेट इन्होंने नहीं निकाला है। तो सेकंड इनिंग्स में थोड़ा बल्लेबाजी करना भी इन्हें अच्छा लगता है और गेंदबाजी भी करना अच्छा लगता है। आप देखते हैं दोस्तों इंडिया पहले बल्लेबाजी करती है या सेकंड बल्लेबाजी करती है। उसके बाद आप देखोगे वॉशिंगटन सुंदर शानदार फॉर्म में है। जी हाँ दोस्तों, शानदार फॉर्म में है और न्यूजीलैंड के खिलाफ इनको आ, दोस्तों आपने देखा होगा अधिकतर अच्छे खेलते हैं, चाहे वो न्यूजीलैंड में न्यूजीलैंड के खिलाफ हो वहां भी अच्छा खेले, और यहाँ भी आपने लास्ट मुकाबले में पचास रन बनाए, दो विकेट चटकाए दोस्तों।
और दोनों ही इंपोर्टेंट प्लेयर को इन्होंने आउट किया। जी हाँ दोस्तों, फिन एलन और मार्क चैपमैन दोनों ही इंपोर्टेंट प्लेयर को आउट किया है इन्होंने। आप देखोगे फर्स्ट इनिंग में दोस्तों एवरेज चार का है, स्ट्राइक रेट 145 का है, ज़्यादा मतलब ज़्यादा बल्लेबाजी नहीं मिली। सेकंड इनिंग्स में एवरेज 15 का है, स्ट्राइक रेट 136 का है और रिसेंटली अच्छे फॉर्म में है, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई जरूर कर सकते हो। और दोस्तों विकेट थोड़ी स्पिनर का फेवर करने वाली है तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। उसके बाद बात की जाए कुलदीप यादव, कुलदीप यादव को एक विकेट यहां पर मिला। यहां पर आप देखोगे हेड टू हेड में दो मुकाबलों में तीन विकेट, और वेन्यू पर भी आप देखोगे तो यहां पर आप पाओगे कि कुलदीप यादव ने जो एक मुकाबला खेला था उसमें इन्होंने दो विकेट निकाले थे। जी हाँ दोस्तों, बारह का इनका स्ट्राइक रेट है। और आप यहां पर देखोगे फर्स्ट इनिंग में इन्होंने इक्कीस विकेट निकाले हैं, सेकंड इनिंग्स में इन्होंने तेईस विकेट निकाले हैं और एवरेज ग्यारह बारह, मतलब ऑलमोस्ट आप मानिएगा कि सेम चलता है इनका। अर्शदीप सिंह दोस्तों मैंने बताया सबसे ज़्यादा नो गेंदें फेंकने का रिकॉर्ड इन्होंने बना दिया है। जी हाँ दोस्तों, सबसे ज़्यादा नो गेंदें फेंकने का रिकॉर्ड इन्होंने बना दिया है। आप देखोगे तो दो मुकाबलों में चार विकेट इन्होंने इनके खिलाफ जरूर निकाले हैं। लास्ट मुकाबले में भी एक विकेट निकाला, मतलब तीन मुकाबलों में पांच विकेट आप कह सकते हो, लेकिन लास्ट ओवर में रन काफ़ी ज़्यादा खा गए दोस्तों। उसी ओवर की वजह से हम मैच हारे हैं। जी हाँ दोस्तों, बीसवें ओवर की वजह से मैच हारे हैं, सुधार करना होगा जरूरी है। शिवम मावी को शायद इस मुकाबले में जगह ना मिले, जहां तक मेरा अनुमान है। लेकिन दोस्तों आफ्टर टॉस जो भी अपडेट आएगी टेलीग्राम पर मैं करूंगा। एक ओवर इन्होंने, एक विकेट इन्होंने निकाला दोस्तों, और शुरुआत में इनसे गेंदबाजी कराई जाती है, क्यों नहीं कराई गई मुझे समझ में नहीं आया। मिडिल ओवर्स में इनसे ज्यादा गेंदबाजी कराई गई। उमरान मलिक को विकेट नहीं मिला दोस्तों, और हेड टू हेड में भी दोस्तों इन्होंने कुछ नहीं किया और वेन्यू पर भी ये अभी तक नहीं खेले। बॉलर अच्छे हैं दोस्तों, इनको तो खिलाएंगे, शायद शिवमान शिवम मावी को बाहर बैठाला जा सकता है। दोस्तों यहाँ पर कोई चेंजेस होगा अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके बाद बात की जाए न्यूजीलैंड के बारे में, फिन एलन ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। शानदार टच में देखिए दोस्तों, फॉर्म में तो अच्छे हैं लेकिन थोड़ा क्या होता है अंडर शॉट खेलने के चक्कर में आउट हो जाते हैं। इंडिया के खिलाफ दो मुकाबलों में दोस्तों इस मुकाबले से पहले तीन रन बनाए थे, लेकिन अब अड़तीस हो गए। और दोस्तों यदि आप यदि आप देखोगे पहली इनिंग्स में इन्होंने तेईस के एवरेज से और एक सौ बहत्तर के स्ट्राइक रेट से रन बनाए। सेकंड इनिंग्स में बीस के एवरेज से और एक सौ पैंतीस के स्ट्राइक रेट से रन बनाए। मतलब पहली इनिंग्स में इन्हें बल्लेबाजी करना भाता है। यदि इनकी पहले बल्लेबाजी आती है तो आप इन्हें ट्राई कर सकते हो। डेविन कॉनवे तो ऑल टाइम दोस्तों आपके लिए बेस्ट रहने वाले हैं। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की भी शानदार चॉइस है। जी हाँ दोस्तों, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की शानदार चॉइस है। आप यहाँ पर देखोगे डेविन कॉनवे का तो पाओगे तीन मुकाबलों में छियासी रन इन्होंने बनाए, तैंतालीस के एवरेज, एक सौ चौदह का स्ट्राइक रेट। लास्ट मुकाबले में बावन रन बनाए और इनका देखोगे फर्स्ट इनिंग में पचास का एवरेज है, वहीं सेकंड इनिंग्स में छियालीस का एवरेज है, एक सौ अठारह का स्ट्राइक रेट। मतलब सेकंड इनिंग्स में थोड़ी दिक्कत तो आती है, लेकिन फिर भी आपको प्लेयर अच्छे हैं, चाहे वो फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करें या सेकंड इनिंग्स में बल्लेबाजी करें। उसके बाद आप देखोगे मार्क चैपमैन लास्ट मुकाबले में खाता नहीं खोल पाए थे इंडिया के खिलाफ दोस्तों। इस मुकाबले से पहले चार मुकाबलों में छियानवे रन बनाए थे और चौबीस का एवरेज, एक सौ अठारह का स्ट्राइक रेट। प्लेयर बहुत शानदार है मार्क चैपमैन, लेकिन दोस्तों लेफ्ट हैंडर हैं तो परेशान इनको कौन कर सकते हैं, वॉशिंगटन सुंदर। जी हाँ दोस्तों, वॉशिंगटन सुंदर इन्हें परेशान कर सकते हैं। लास्ट मुकाबले में आउट भी इन्हें किया था वॉशिंगटन सुंदर ने, तो आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। डेरी मिचेल दोस्तों थोड़ा नीचे बल्लेबाजी करने के लिए आए थे ग्लेन फिलिप्स के, आ, लेकिन शानदार 59 रन की इनिंग्स खेलकर इन्होंने दी थी। और दोस्तों आप देखोगे ग्यारह मुकाबले इंडिया के खिलाफ खेले हैं और एक सौ उनतालीस रन बनाए हैं और साथ में दोस्तों तेरह विकेट भी, तेरह का एवरेज एक सौ चौबीस का स्ट्राइक रेट, मतलब इंडिया के खिलाफ थोड़ी अच्छी बल्लेबाजी ये करते हैं। साथ में पांच विकेट भी निकाले हैं, हालांकि लास्ट मुकाबले में गेंदबाजी इन्होंने नहीं की। यदि आप देखो फर्स्ट इनिंग में 25 का एवरेज 140 का स्ट्राइक रेट है, सेकंड इनिंग्स में 26 का एवरेज 136 का स्ट्राइक रेट, मतलब फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करना इन्हें भी पसंद है। ग्लेन फिलिप्स जो कि टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट माने जाते हैं इनकी ओर से, इनका देखोगे इंडिया के खिलाफ आठ मुकाबलों में 111 रन है, 18 का एवरेज 146 का स्ट्राइक रेट है। फर्स्ट इनिंग में आप देखोगे 38 का एवरेज एक सौ चौवन का स्ट्राइक रेट, सेकंड इनिंग्स में लगभग आधा हो जाता है 22 का एवरेज और दोस्तों 131 का स्ट्राइक रेट। तो दोस्तों ये आप देख रहे होगे फर्स्ट इनिंग में सबको ही पसंद है बल्लेबाजी करना। और दोस्तों ब्रिस, मिचेल ब्रेसवेल ये इंपोर्टेंट प्लेयर नोट करिएगा। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि गेंदबाजी की भी शुरुआत करते हुए नजर आएंगे और साथ में ही आपको ये बल्लेबाजी भी काफी अच्छी करते हैं। हार्ड हिटर के तौर पर इन्हें अपनी टीम में जाना जाता है। ज्यादा मुकाबले दोस्तों इन्होंने नहीं खेले हैं इंडिया के खिलाफ, तो एक ही मुकाबला खेला है, एक रन और दो विकेट चटकाए दोस्तों, उसमें भी ये रन आउट हुए थे। यहाँ पर आप देखोगे तेरह मुकाबलों में नब्बे रन इन्होंने बनाए हैं और साथ में सत्रह विकेट भी इन्होंने चटकाए। तो प्लेयर बहुत शानदार है, बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। फर्स्ट इनिंग में तीस का एवरेज है, सेकंड इनिंग्स में तो इत, इतना कुछ खास नहीं है। बात करें दोस्तों यहाँ पर मिचेल सेंटनर इंपोर्टेंट हो जाते हैं, लेकिन उससे पहले दोस्तों जो 5000 के गिव अवे का क्वेश्चन है, जी हाँ दोस्तों 5000 का गिव अवे का क्वेश्चन है वो सुन लीजिएगा। आप आ, आपको दोस्तों सिर्फ कैप्टन और वाइस कैप्टन प्रिडिक्ट करना है ड्रीम टीम के। जी हाँ दोस्तों, ड्रीम टीम के कैप्टन वाइस कैप्टन प्रिडिक्ट करना है कि कौन कैप्टन रहने वाला है ड्रीम टीम का और कौन वाइस कैप्टन। हम आपके लिए जो टॉप, जी हाँ दोस्तों, जो टॉप टेन होंगे, जो टॉप टेन होंगे उनको हमारी तरफ से, जी हाँ दोस्तों, सिर्फ आपके लिए कैप्टन लिखकर प्लेयर का नाम लिखना है और बीसी लिखकर फिर प्लेयर का नाम लिखना है। और जो टॉप टेन सही आंसर देने वाले होंगे दोस्तों उनको हमारी तरफ से पांच पांच सौ का प्राइज दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, पांच पांच सौ का प्राइज देगा दिया जाएगा। इसके अकॉर्डिंग पांच हजार हम आपके लिए प्राइज देने वाले हैं। तो आपने नहीं सुना हो तो क्वेश्चन सुन लीजिएगा कि कैप्टन वाइस कैप्टन आपके लिए प्रिडिक्ट करना है कि ड्रीम टीम का कैप्टन वाइस कैप्टन कौन रहने वाला है। आप कमेंट करिएगा वीडियो पर, कमेंट करोगे यदि आपका आंसर सही होता है तो पांच हजार का आपके लिए प्राइज दिया जाएगा। एक से लेकर दस तक जो टॉप टेन होंगे ना उनको, जी हाँ दोस्तों, टॉप टेन को पांच पांच सौ रुपए का कैश प्राइज दिया जाएगा पेटीएम। उसके बाद मिचेल सेंटनर इंपोर्टेंट है आ, दोस्तों, इनका देखोगे सात रन दो विकेट, शानदार गेंदबाजी की, स्पिन स्पिन भी इन्हें काफी अच्छी मिल रही थी। अठारह मुकाबलों में अंठानवे रन इन्होंने बनाए इंडिया के खिलाफ।
दोस्तों और 18 मुकाबलों में 16 विकेट भी निकाले हैं। लास्ट मुकाबले में दो विकेट निकाले तो फिर आपके लिए 18 विकेट हो गए 19 मुकाबलों में। प्लेयर काफी शानदार है, बिल्कुल डेफिनेटली आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। सेकंड इनिंग्स में दोस्तों इन्होंने विकेट निकाले हैं बासठ छियालीस इनिंग्स में, और दोस्तों फर्स्ट इनिंग में इन्होंने 27 विकेट, इस सेकंड इनिंग्स में अच्छा खेलते हैं। लॉकी फर्गूसन का आप देखोगे यहाँ पर आ, तो दो विकेट निकाले हैं। इंडिया के खिलाफ भी काफी अच्छा ये खेलते हैं। छह मुकाबलों में छह विकेट और सात मुकाबलों में अब आठ विकेट हो गए हैं इनके, और 121 का इनका स्ट्राइक रेट है। फर्स्ट इनिंग में आप देखोगे आ, सात मुकाबलों में पंद्रह विकेट निकाले हैं और सेकंड इनिंग्स में इक्कीस मुकाबलों में छब्बीस, लगभग इनका बराबर चलता है। टिकनर आप इन्हें अवॉइड कर कर चल सकते हो। जैकब डफी को आप ले सकते हो, और शुरुआत में थोड़ी भी स्विंग मिलती है ना तो जैकब डफी को आप अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। दोस्तों ये अच्छे गेंदबाज हैं, लास्ट मुकाबले में एक विकेट भी इन्होंने निकाला। दोस्तों कोई चेंजेस होगा अपडेट मैं टेलीग्राम पर करूंगा, और जो विनर का नाम अनाउंस है ना वो भी हम टेलीग्राम पर ही करेंगे, कौन कौन विनर रहने वाला है, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं टीम के फाइनल प्रीव्यू के बारे में। तो दोस्तों टीम का फाइनल प्रीव्यू बताऊं उससे पहले आप My Fab11 download कर लीजिएगा, लिंक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। वहां पर आपके लिए पच्चीस हजार का फ्री गिव अवे मिलने वाला है, वो आप ज्वाइन कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। लेकिन डाउनलोड करके आपके लिए राज वन टू थ्री कोड डालना होगा, कोड डालना आप बिल्कुल मत भूलिएगा। जैसे ही आप कोड डालोगे हमारी तरफ से आपके लिए सौ रुपए का कैश बोनस दे दिया जाएगा। और आप हमें फॉलो करते हो My Fab11 पर at the rate dream guru डालकर, तो हम आपके लिए पांच सौ कैश बोनस वहां पर भी देने वाले हैं। आपके लिए बहुत शानदार एप्लीकेशन है, आप एक बार जरूर से ट्राई कर कर देख लीजिएगा। अब टीम का डायरेक्ट फाइनल प्रीव्यू के बारे में हम बात करें तो आप यहां पर देखोगे तो हमने ट्राई किया है दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन में कॉनवे को, जो कि हमारे कैप्टन है। बल्लेबाजी सेक्शन में सूर्यकुमार यादव, शुभमन गिल, डेरी मिचेल और राहुल त्रिपाठी। राहुल त्रिपाठी की जगह आप विकेट कीपिंग सेक्शन में जाकर ट्राई कर सकते हो दोस्तों ईशान किशन को, जो कि वेन्यू पर 89 रन इन्होंने बना है एक मुकाबले में। उसके बाद ऑलराउंडर सेक्शन में वॉशिंगटन सुंदर, हार्दिक पांड्या, ब्रिस्बेल और मिचेल सेंटनर को मैंने अपनी टीम में ट्राई किया है। बॉलिंग में दो ही मैंने ट्राई की हैं दोस्तों, अर्शदीप सिंह और लॉकी फर्गूसन। ये मेरा कॉम्बिनेशन है, लेकिन आपके लिए जो फाइनल कॉम्बिनेशन मिलने वाला है विद कैप्टन वाइस कैप्टन, वो मैं टेलीग्राम पर अपडेट करूंगा, तो प्लीज आप टेलीग्राम जरूर हमारा ज्वाइन कर लीजिएगा। लिंक आपको टेलीग्राम की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।